जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है, इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं, Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे, then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा, और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। और इससे पहले जैन धर्म का पार्ट वन हो चुका है, जिसमें बेसिक की सारी चीज़ें आपको बताई गई थी। आज जो रहेगा थोड़ा एडवांस लेवल रहेगा, जिसमें कि हम सारे सिद्धांत और दर्शन के बारे में जानेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं आप स्क्रीन के ऊपर जो एक पर्सनालिटी दिखाई दे रही है आपको महावीर स्वामी जी की, वो फिर से मैं आप लोग को एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि वो क्या कह रहे हैं, उस पर बिल्कुल हमें बल देना अनिवार्य है। यहाँ देख सकते हैं, स्वयं से लड़ो, बाहर के दुश्मन से, बाहर के दुश्मन से क्या लड़ना, ठीक है। वह जो स्वयं पर विजय प्राप्त कर लेता है उसे आनंद की प्राप्ति हो जाती है।
बार बार मैं बोलता हूँ कि जो है आपकी लड़ाई आपकी खुद से है, Smart study बेस सारी चीज़ें को स्टडी करिए और जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ें हैं उसको उठा के पढ़िए, अनर्थक चीज़ें नहीं पढ़नी है। और अपने उद्देश्य के प्रति अटल रहिए, सजग रहिए और एकदम उद्देशित रहिए। इसी के साथ ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रारंभ करते हैं हमारा सत्र। जैसा कि पिछली कक्षा में मैंने बताया कि भारत का इतिहास हमारा विषय है और प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। जैन धर्म का ये पार्ट टू है, थोड़ा सा ही एडवांस रहेगा, बाकी कोई एकदम टफेस्ट नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए यहाँ देखिए हमने पढ़ा पहले तीर्थंकर जो थे ऋषभदेव, जो कि आपके फर्स्ट तीर्थंकर रहे हैं जैन धर्म के, जिन्हें आप हम जैन धर्म के संस्थापक मानते हैं। और आपका वास्तविक संस्थापक कहा जाए तो महावीर स्वामी रहे हैं, जिनके समय में जो है जैन धर्म का प्रचार प्रसार अच्छी तरह से हुआ। उसी पश्चात जो उसी के बाद हम देखते हैं यहाँ कि जैन धर्म के जो संस्थापक रहे हैं ऋषभदेव, उन्हें जो है सांड के चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित किया जा सक जाता है। ये इस प्रकार से हम सिर्फ यह याद करने उपयोगी तथ्य है, ठीक है। इनका जो चिन्ह है वो अलग प्रकार से, लेकिन याद करने के उद्देश्य के दृष्टिकोण से इसे रखा गया, ठीक। यहाँ देखिए ये दिखाई दे रहे हैं पार्श्वनाथ, जिन्हें नाक से प्रदर्शित किया जाता जाता है, इस प्रकार से याद रखना है। फिर महावीर स्वामी जो कि आपके ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर हैं, जो कि आपके सिंह के रूप में इन्हें प्रदर्शित किया जाता है। इन तथ्यों को हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है, जो कक्षा पहली बार देख रहा होगा छात्र वो जाके पहला पार्ट जरूर देखे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए यहाँ देख सकते हैं कि जैन संगीति या सम्मेलन, जैन संगीत जिस प्रकार हमने बौद्ध संगीति देखी थी उसी प्रकार जो है जैन संगीति हुई। अब जैन संगीति कहाँ कहाँ हुई इससे हमें प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हमें याद रखना है कि यह दो बार आयोजित हुई है, दिखाई दे रहा है सीधा सीधा। प्रथम जैन संगीति 322 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुआ, यहाँ दिखाई दे रहा है पटना में। chandragupta maurya इस समय क्या थे, शासक थे और स्थूलभद्र इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। विशेष क्या था कि जैन धर्म महत्वपूर्ण बारह अंगों का इस समय बारह अंग जो है जैन धर्म का एक संकलन है, एक जो है आपका पुस्तक है जिसे कि क्या बोलते हैं जैन दर्शन के शास्त्र में, जैन दर्शन शास्त्र में पढ़ा जाता है, तो या इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। द्वितीय जैन संगीति कब हुई, 512 ईस्वी में, वल्लभी गुजरात में, उत्तर गुप्त काल के समय में हुई, ठीक है। तो इसमें याद रखना है देवाधीश जो आपके क्षमा श्रवण जो है इसकी अध्यक्षता किए थे, इस प्रकार याद रखना है, अध्यक्ष थे इस समय, ठीक है। और आपके इस प्रकार के याद रखना है तथ्य, ठीक है। इस समय क्या हुआ था, आगम ग्रंथ, ये याद रखना जरूरी है भाई, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले याद रखिएगा आगम ग्रंथ जो कि, की अगर रचना कब की गई तो याद रखिएगा द्वितीय बौद्ध संगीति के समय में देवादि श्रवण के अध्यक्षता में, ठीक। इस प्रकार से याद रखना है वल्लभी गुजरात में। उसके बाद यहाँ दिख रहा है इस सम्मेलन के पश्चात जैन धर्म दो भागों में विभक्त हो गया। कौन से जो है आपका, जब फर्स्ट बौद्ध संगीति हुई थी। दरअसल बात ऐसी है कि फर्स्ट बौद्ध संगीति अजातशत्रु के शासनकाल में हुई, ठीक है। यहाँ दिख रहे हैं आपको, ठीक है, किसके साथ, चंद्र सॉरी chandragupta maurya के शासनकाल में हुई, अजातशत्रु निकल गया, क्षमा चाहूंगा, chandragupta maurya के शासनकाल में हुई। और जब जो है उस समय क्या हुआ, अकाल पड़ गया। अकाल पड़ने की वजह से लोग जो है दक्षिण भारत की ओर पलायन करने लगे, दक्षिण भारत की ओर बढ़ने लगे। उस समय जो है आपका जैन धर्म जो है दो भागों में विभक्त हो गया, जो कि अभी भी वो विद्यमान है। एक होते हैं श्वेतांबर और एक होता है दिगंबर। श्वेतांबर वो जो कि श्वेत वस्त्र धारण करते हैं और दिगंबर जो है जो कि निर्वस्त्र रहते हैं, वस्त्र का धारण नहीं करते हैं, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा स्थूलभद्र इस समय इसके प्रेरणा थे और यहाँ जो है भद्रबाहु दिगंबर समाज के आपके प्रेरणा रहे। तो यह किस प्रकार से याद रखेंगे, ठीक है। तो मैंने बताया था इससे पहले गोमतेश्वर की प्रतिमा या बाहुबली की प्रतिमा श्रवण बेलगोला में बाहुबली से याद रखना है, भद्रबाहु इस टाइप के आप थॉट याद रख सकते हैं, नहीं याद रखे तो बिल्कुल याद रखने वाले तथ्य हैं। सीधा सीधा प्रश्न पूछता है कि दिगंबर सम्राट जो आपका संप्रदाय है जैन धर्म का, वो जो है निर्वस्त्र रहता है, इस प्रकार के तथ्य याद रखना है, ठीक है। तो इसे याद रखते हुए आगे बढ़ते हैं। आइए, मान्यताएं क्या कह रही हैं, ये सारे वन लाइनर फैक्ट्स हैं जो कि आपके परीक्षा उपयोगी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सीधा सीधा यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्या बोल रहा है, ब्राह्मणों और वेदों का सर्वोत्तम खंडन करा, बिल्कुल जो है ब्राह्मण और वेदों का बिल्कुल सर्वोत्तम खंडन किया। इवन चौबीसवें जो तीर्थंकर हैं उन्होंने जो है प्रतिपादित किया कि वेदों को जो है अपौरुषेय कहा जाता है। मैंने आपको पहली कक्षा में बताया कि वेदों वेद जो है, ऋग्वेद जो है और सारे वेद जो है वो अपौरुषेय हैं, ठीक है, अथर्ववेद को छोड़ के, जो कि अनार्यों द्वारा रचा गया है। तो याद रखना है वेद जो है अपुरुषय कहा गया है, देवकृत कहा गया है, देवों के द्वारा रचित कहा गया है, तो उसका खंडन किया और नास्तिकों का भी खंडन किया और बीच का मंदिर जो आपका मध्यम मार्ग इन्होंने अपनाया चौबीसवें तीर्थंकर, उन्होंने जो है वेद की क्या की, निंदा की। इस प्रकार यह है यज्ञ और आहुति एवं पशु बलु पशु पशु बलि का जो है विरोध किया है इन्होंने। याद रखिएगा जैन धर्म जो है अहिंसावादी धर्म है और बिल्कुल जो है किसी प्रकार किसी भी जीव हत्या पे ये क्या करता है, बल नहीं देता, बिल्कुल ही ये सब सारी चीज़ दूर रहता है। इवन जो है मैंने बताया था कुछ कुछ मसालों का भी सेवन जो है ये नहीं करते हैं, ठीक। अब जो करता है वो करता होगा भाई, लेकिन इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। हमें परीक्षा निकालना है, कोई भी धार्मिक विडंबनाओं में बिल्कुल नहीं पड़ना है भाई, ठीक। आगे बढ़ते हैं, मूर्ति पूजा का विरोध किया है इन्होंने, जैसे कि मैं पहले कक्षा में बताया हूँ। कर्म एवं आत्मा को स्वीकार किया है, आत्मा पे ज़्यादा बल दिया है, बौद्ध धर्म में इच्छा पे बल दिया गया था, ठीक है। उसके बाद है देवताओं का अस्तित्व स्वीकार किया गया किंतु इन्हें जिन माना गया। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो भी जो है आपका इसमें तीर्थंकर कहलाते थे उन्हें जो है कहलाते हैं, उन्हें जिन कहा जाता है और देवताओं को इन्हें स्वीकार किया है, लेकिन जो है जिन जो है आपका सबसे महत्वपूर्ण होता है इसमें, ठीक है। उसके बाद है नारियों के लिए भी निर्वाण संभव है, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि आनंद जो है गौतम बुद्ध के शिष्य थे, उनकी वजह से जो है किनका स्त्रियों का आगमन बौद्ध धर्म में हुआ, ठीक है। वैसे ही आपका इन्होंने भी है स्त्रियों को सबके समान समझा है और आपका स्त्रियों का भी क्या संभव है, आपका निर्वाण संभव है। वर्ण व्यवस्था निंदा, वर्ण व्यवस्था की निंदा की गई, सभी जाति एवं वर्ग के लोगों के लिए निर्वाण संभव है। ये कहते हैं कि सारे जीव जो है दुनिया में उसमें निर्वाण उनका संभव है, मतलब वो कैवल्य की प्राप्ति कर सकते हैं संलेखना विधि द्वारा, ठीक है, तो chandragupta maurya जिनके बारे में हम पढ़े थे, पहले मैंने आप लोगों को बताया कि chandragupta maurya, यहाँ देखिए प्रथम बौद्ध संगीति chandragupta maurya, इन्होंने कर्नाटक में श्रवणबेलगोला में जो है आपका संलेखना विधि द्वारा अपने जो है अन्न एवं जल का त्याग करके अपने प्राण का त्याग किया था। ठीक है, तो इस प्रकार के तथ्य हम मगध साम्राज्य पढ़ेंगे, उस समय हम अच्छी तरह से देखेंगे, कहानी समझेंगे, लेकिन जैन धर्म के मत में हमें इन सब सारी चीज़ों को याद रखना अनिवार्य है। वन लाइनर फैक्ट्स हैं सारे। उसके बाद क्या है, पार्श्वनाथ जिन जैन संघ स्थापित किया था पार्श्वनाथ ने, याद रखिएगा किसने, अगर पूछा है प्रश्न सीधा सीधा कि किसने जैन संघ का स्थापना किया तो आपका पार्श्वनाथ ने। ठीक है, अधिकतर क्या है महावीर स्वामी पर बल देके व्यक्ति जो है क्या लगा देगा ऑप्शन महावीर स्वामी, और ऋषभ देव जो है पार्श्वनाथ जो है वहाँ आपका दिए रहेगा। तो पार्श्वनाथ मेरे पढ़ाने का उद्देश्य यह था कि पार्श्वनाथ जो है उससे प्रश्न पूछे जाते हैं जिन्होंने जैन संघ का आपका स्थापना किया। ठीक है, महावीर की प्रचार की भाषा प्राकृतिक थी, प्राकृत थी, याद रखिएगा ये भाषा प्राकृत पहले तो अर्धमागधी थी, याद रखिएगा जैन धर्म में सबसे पहले जो है भाषा रही है वो अर्धमागधी रही है, लेकिन बाद में ये प्राकृत हो जाने के कारण जो है आपका जैन धर्म में जो है बहुत सारे क्या बोलते हैं पलायन होने लगे, जो है वो बौद्ध धर्म की ओर बढ़ने लगे और बहुत सारे अन्य धर्मों के तरफ वो वहाँ के लोग बढ़ने लगे। तो याद रखिएगा कठिन होने की वजह से कोई भी चीज़ कठिन होती है उसी वजह से जो है आपका आदमी उसको छोड़ के जाता है। तो हमें क्या याद रखना है, चाहे कठिन हो या सरल हो, हमारा उद्देश्य है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, तो हमें एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस लेना है, चाहे उसके लिए हमें कितनी भी मेहनत करना क्यों ना पड़े। ठीक, आगे बढ़ते हैं। जैन धर्म कभी ठीक है ब्राह्मण ग्रंथों का ब्राह्मण धर्म से पृथक रहा है, इस प्रकार से याद रखना है, कोई बहुत बड़ा व्याख्या नहीं है। ठीक है, इसे याद ना रखे तो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, लिखा गया होगा कंटेंट में कहीं से। ठीक, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है जैन साहित्य कौन कौन से है, कल्पसूत्र याद रखिएगा कौन लिखे, भद्रबाहु द्वारा जैन तीर्थंकरों की जीवनी के बारे में बताया गया है कल्पसूत्र में। उसके बाद है अचरांक सूत्र जो कि जीवक चिंतामणि द्वारा लिखा गया है, जिसे संगम काल में लिखा है। जब हम संगम काल पढ़ेंगे दक्षिण भारत का इतिहास, उसके बारे में जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो इसे ये आपको दिखाई देगा क्या, जीवक चिंतामणि अचरांग सूत्र, जो कि आपका क्या है जैन ग्रंथ है। उसके बाद क्या है भगवती सूत्र याद रखना है, जैन ग्रंथ है। भगवती सूत्र कौन सा ग्रंथ है पूछता है प्रश्न में, तो क्या है आपका जैन ग्रंथ है। परिशिष्ट पर्वन हेमचंद द्वारा लिखा गया है और आपका आदि पुराण जीन सेन द्वारा लिखा है। ये सारे जैन ग्रंथों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इन पुस्तकों को याद करना अनिवार्य है। पहले क्या बताया मैंने आपको, कल्पसूत्र, कल्पसूत्र किसके द्वारा, भद्रबाहु द्वारा, जैन तीर्थंकरों की जीवनी इसमें मिलती है। अचरांग सूत्र किसके द्वारा, जीवक चिंतामणि के द्वारा। देन उसके बाद भगवती सूत्र है, जैन ग्रंथ है ये। उसके बाद आपका हेमचंद द्वारा परिशिष्ट वर्मन लिखा गया और आदि पुराण आपका जीन सेन द्वारा लिखा गया है। इस सारे तथ्य को याद रखना अनिवार्य है, रट लो इसको यहाँ बैठ के। कुछ तथ्य होते हैं रटने के लिए, इसलिए बताता हूँ कि परीक्षा उपयोगी तथ्य को दिमाग में बैठा लो ताकि पेपर हॉल में बैठने से बैठे जैसे तो सारी चीज़ें हमें याद आने लगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न यहाँ से चालू होता है, याद रखिएगा प्रश्न है हमारा, अणुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था किया था। याद रखिएगा जैन धर्म में अणुव्रत का सिद्धांत या इसे ही आपका जितने भी मैंने व्रत आप लोगों को बताए थे इससे पहले, उसमें याद रखना है कि जैसे कि पंच महाव्रत पढ़ा हमने और आपका क्या बोलते हैं त्रिरत्न पढ़ा, ठीक है, सम्यक श्रद्धा, सम्यक आचरण, सम्यक ज्ञान के बारे में पढ़ा, तो उन सब सारी चीज़ों को एक साथ संकलित करके उसमें चलने की क्रिया ही क्या कहलाती है आपकी अणुव्रत कहलाती है। तो इस प्रकार से समझना है हमें अणुव्रत का सिद्धांत किसमें की दिया गया है आपका जैन धर्म में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये अगला है हमारे यहाँ से स्यादवाद का सिद्धांत क्या है। देखो स्यादवाद का सिद्धांत मैंने बताया था, इसके सप्तभंग सिद्धांत भी कहा जाता है, जैन धर्म में है। ठीक है, जो पहला वीडियो नहीं देखे वो पहला वीडियो जाके अच्छी तरह से देख लें। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोध सिद्धांत एवं प्रदर्शन है? अनेकांतवाद जो शब्द है याद रखिएगा ये जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म का पोर्शन पढ़े तो जैन धर्म ही आंसर होगा, याद रखिएगा। सप्तभंगी मार्ग पहले सेशन में बताया मैंने, सप्तभंगी मार्ग जो कि आपका कायाक्लेश से संबंधित है, वही क्या है आपका अनेकांतवाद, जो कि किसमें है आपका जैन मत में से संबंधित है। इस प्रकार से याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? याद रखिएगा चौदह पूर्वा जो है सबसे पूर्वकालिक आपका जैन ग्रंथ कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए, प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखा गया था? बताया मैंने कि प्रारंभिक जैन साहित्य जो है अर्धमागधी भाषा में लिखा गया था, बाद में जो है वो प्राकृत हो गई, जिससे कि जटिलता उत्पन्न हुई और आपका जैन धर्म धीरे धीरे कम होता गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न क्रमांक छह है, जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे। श्वेतांबर संप्रदाय बताया कि श्वेतांबर संप्रदाय किसके हैं आपका स्थूलभद्र के और आपका भद्रबाहु दिगंबर संप्रदाय के, तो स्थूलभद्र हो गए यहाँ देखिए। ठीक है, ये रहा आपका स्थूलभद्र। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कब हुआ? प्रथम बौद्ध संगीति के पश्चात। ठीक है, chandragupta maurya के संलेखना विधि के पश्चात। इस प्रकार याद रखना है कि संलेखना विधि जो है उससे पहले हो चुका था। ठीक है, आपका श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदाय बढ़ चुका था। किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का समुदाय हुआ? ठीक है, याद रखनी है पावा में, इसका आंसर होगा पावा। ठीक है, पावापुरी में। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है सम संप्रदाय जो नियति की अटलता में विश्वास करता है, ठीक है, वो है आपका जैन। अब क्या होता है भाई नियति की अटलता? नियति की अटलता से तात्पर्य ये है साथियों, अगर एकदम गहराई से हिंदी में जाने तो कि सारी चीज़ें जो है वो सत्य है, जो सामने दिख रहा है वही सत्य है, उसी पे चलना है। बाकी आपकी भावनाएं, अवहेलनाएं, आपकी जितने भी दृष्टिकोणता, वो सारी चीज़ें जो है नश्वर है, शाश्वत है। तो हमें जो है इस प्रकार से चलना चाहिए, ये जैन मत का सिद्धांत रहा है। तो नियति की अटलता मतलब कि अटल रहना, मतलब जो सामने दिख रहा है उसी में जीवित रहो और आपका संलेखना विधि द्वारा आपका कैवल्य की प्राप्ति करो और जीन कहलाने लग जाओ। ठीक है, आगे बढ़ो, आगे बढ़ते हैं। यहाँ दिख रहा है आपको सूची एक को सूची सुमेलित, सूची दो में सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके ठीक है, आचार्य है और इसके सिद्धांत है, देखते हैं ये। ठीक है, लकुलिश, लकुलिश, लकुलिश हो गए। नागार्जुन शून्यवाद है, मुझे तो ये याद आ रहा है सबसे पहले, ठीक है। तो क्या होगा आपका बी का टू दिखाई दे रहा है, कहाँ कहाँ ये दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है, ओके। भद्रबाहु, भद्रबाहु जो थे आपके आजीवक संप्रदाय के, नहीं आजीवक संप्रदाय के तो मोखलीपुत्र गोसाल थे, भद्रबाहु जैन संप्रदाय के रहे, ठीक है। भद्रबाहु और स्थूलभद्र जैसे बताया ना मैंने, तो क्या हो जाएगा सी का फोर्थ, तो सी का फोर्थ दोनों में कौन सा दिख रहा है, तो यही आंसर होगा। इस प्रकार से भी आंसर लेना है अगर किसी प्रकार से कंफ्यूजन हो तो, ठीक है। तो ये अप्रोच होना चाहिए, तो ये आंसर होगा। उसके बाद क्या है, मोखलीपुत्र गोसाल जो है आजीवक संप्रदाय के रहे, आजीव है ना। उसके बाद आपका इसके बारे में हम पढ़ेंगे जब हम मगध साम्राज्य के बारे में अच्छी तरह से पढ़ेंगे, तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसे याद रखना है, ठीक है। लकुलिश जो है वो किसके है, पशुपथ के, पाशुपथ के सिद्धांत प्रतिपादित किए। आगे बढ़ते हैं। यापनीय किसका एक संप्रदाय रहा है? यापनीय संप्रदाय जो है जैन सम, जैन संप्रदाय से संबंधित है। जैसे कि आपका दिगंबर और श्वेतांबर, ये दोनों विषय पे जो है अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। दोनों को मानने वाले लोग जो कहलाते हैं आपका यापनीय संप्रदाय, जो कि आपका जैन धर्म से संबंधित है। इस प्रकार के भी पूछ सकते हैं सवाल, तो इसे रखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार से एक और संप्रदाय है जिसके बारे में आगे पढ़ेंगे। भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय कहाँ? स्थानकवासी संप्रदाय ये भी उसी प्रकार का है। स्थानकवासी आपका वासी संप्रदाय उसी से संबंधित है। किससे संबंधित है आपका? जैन मत से संबंधित है। तो आपका पहले पढ़ा क्या आपने, यापनी संप्रदाय किससे संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। और आपका स्थानकवासी संप्रदाय किससे संबंधित है? जैन संबंध से संबंधित है। तो याद रखना है, श्वेतांबर दिगंबर के बाद भी कुछ चीजें हैं जो हमें याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है, जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण सार्वभौमिक विधान से हुआ है, सार्वभौमिक सत्य से हुआ है, सार्वभौमिक आस्था से हुआ है, सार्वभौमिक आत्मा से हुआ है। तो सार्वभौमिक विधानों से है जो सृष्टि की रचना हुई है, मतलब कि आपका ये होगा आंसर, मतलब सभी चीज़ों से मिलके जो है आपका सृष्टि की रचना हुई है और सारी चीज़ों की क्या होती है, आत्मा होती है। मेरे सामने जो है कैमरा है, वो कैमरे की भी आत्मा है, मैं जो उसमें दिखाई दे रहा हूँ उसकी भी आत्मा है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है कि सारी चीज़ों में जो पेन रखा हूँ, पेन की भी आत्मा है, तो ये सारी चीज़ों को जो है आत्मा कहलाती है। इसीलिए किसी भी चीज़ को जो है आपको नुकसान नहीं पहुंचाना है और किसी प्रकार से जीव हत्या पे बल नहीं देता है ये। आगे बढ़ते हैं, पशु बलि वगैरह पे किसी भी बल नहीं देता है। अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोध सिद्धांत बताया मैंने अनेकांतवाद के, ठीक है। सप्तभंगी सिद्धांत जैन मत से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है, ये रहा हमारा क्वेश्चन किसका, लास्ट में जो पूछा गया था, पूछा था प्रभागिरी जिनका तीर्थ स्थल है वो आपका है जैन संप्रदाय से संबंधित है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, जैन धर्म प्रश्न है ये जो कि आप लोगों को इसका आंसर देना है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द यूज किया जाता है, तो इसका ये आपका आपका टास्क है, तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।